Hello friends, triple four awakening and Anjali guidance में आप सभी का स्वागत है। ओम नमः शिवाय, जय माँ दुर्गा। फ्रेंड्स, आज मैं वीडियो में बहुत दिनों से मैंने एनर्जी चैनलिंग नहीं की थी, तो इस वीडियो में मैं एनर्जी बताऊंगी डीएम और डीएफ की। जैसा कि मैंने आपको बताया था पिछले वीडियो में, जुपिटर और सैटर्न के इम्पैक्ट के बारे में कि ट्विन फ्लेम की जर्नी पर या ट्विन फ्लेम पर क्या उसका इम्पैक्ट होगा कि कार्मिक रिलीज़ होते हुए मतलब दिखाई देंगे और हारमोनियस यूनियन होगा। बहुतों का हुआ है और हो भी रहा है। तो चलिए हम जानते हैं और इसके लास्ट में मैं चैनल मैसेज भी बताऊंगी। तो अभी जो डीएम की जो एनर्जी है वो है एक चेज़र की। तो आपने देखा होगा फ्रेंड्स कि बहुत सारे लोगों की जो यूनियन हुई है या जिनके पर्सन जो है वो हाय हेलो का मैसेज करना या टेक्स्ट करना शुरू कर चुके हैं, उनसे अपनी डीएफ से कांटेक्ट करना शुरू कर चुके हैं। तो डीएम जो है अभी चेजर की एनर्जी में है, वो अपनी जो डीएफ हैं उनको उनसे बात करना चाहते हैं। उनकी बहुत उनको याद आई, जिसकी वजह से वो सब कुछ रिलीज़ करते हुए अब अपने डीएफ की तरफ बढ़ चुके हैं। जिस तरह से डीएफ का स्पिरिचुअल ग्रोथ हुआ था, उसी तरह से डीएम का भी स्पिरिचुअल ग्रोथ कंटिन्यूअसली हो रहा है, लगातार हो रहा है। वो भी इस स्पिरिचुअल ग्रोथ में, इस इस स्पिरिचुअल जर्नी में आगे की ओर बढ़ते जा रहे हैं। और वो उन पास्ट लाइफ कर्मा को उन्होंने बहुत एक हद तक रिलीज़ किया है और उनकी जो भी विश फुलफिलमेंट होगी अब पूरी होंगी, चाहे उनका जॉब से हो या करियर से हो, उनके रिलेटेड या मनी मैटर जो अब तक उनको परेशान कर रहा था, या वो अपने कार्मिक को पूरी तरह से रिलीज़ करके जो है आपकी ओर बढ़ चुके हैं। तो अगर आपको अभी लग रहा है फ्रेंड्स कि ये मेरे लिए चैनलिंग नहीं है या फिर मेरे लिए ये एनर्जी रेजोनेट नहीं कर रही, तो आप इस वीडियो को नहीं देख सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि आप इस वीडियो को ज़बरदस्ती अपने सिचुएशन के हिसाब से फिट बैठाइए। अगर आपकी लाइफ में ये सिचुएशन नहीं चल रही है तो आप वीडियो को स्किप कर सकते हैं। लेकिन जिनके लाइफ में है, कुछ के लिए जो हारमोनियस रिलेश मतलब जो रिलेशनशिप या यूनियन में जो आ रहे हैं या फिर जिनकी रिकन्सिलिएशन बहुत जल्द होने वाली है, उनके लिए ये चैनलिंग है या उनके डीएम की ये एनर्जी है कि वो अपने डीएफ को स्टॉक कर रहे हैं हर जगह, चाहे वो सोशल मीडिया पे हो या आपके फ्रेंड्स या फैमिली से पूछना आपके बारे में या आपको देखना, आपको हर जगह आप पे नज़र बनाए रखना, तो ये सारी चीज़ें जो है अभी डीएम कर रहे हैं ताकि वो उनको रियलाइज़ है फ्रेंड्स कि उन्होंने गलती करी है और वो जो गलती कर रहे हैं तो उन्होंने जो गलती करी है तो उसके लिए वो डायरेक्ट आपके सामने आकर कैसे बोले, तो वो एक आपको हाय हेलो इस तरह की चीज़ें जो है मैसेज भेजते हैं ताकि वो अपने लिए एक ऐसा माहौल क्रिएट करना चाहते हैं जिससे कि आप तक आप तक आकर के जो है उनको बोलने में परेशानी नहीं हो। अब बताइए, मुझे रीडिंग करने टाइम पे भी मुझे उनकी एनर्जी इतनी फील हो रही है बोलने में कि मुझे भी बोलने में थोड़ी सी जो है वो परेशानी होने लगी। तो उनकी एनर्जी मुझे फील हो रही है। तो उनका भी स्पिरिचुअल ग्रोथ हो रहा है जिस तरह से डीएफ का हुआ था, तो वो भी अभी जो है पूरी तरह से स्पिरिचुअलिटी की तरफ अलाइंड हो चुके हैं। उन्हें भी अब धीरे धीरे समझ में आने लगा है कि रि, रियलिटी क्या है, सच क्या है, और उनका एक हद तक जो है पास्ट लाइफ कर्मा जो है रिलीज़ होने वाला है या बहुतों का हो चुका है और वो वर्क और करियर के तरफ जो है वो आगे बढ़ चुके हैं। उनके लाइफ में अब उनको बस एक ही चीज़ दिख रही होगी कि कैसे वो अपने करियर में आगे बढ़े, वो अपने मनी मेकिंग पे पूरी तरह से ध्यान दिए, पूरी तरह से। लेकिन जहाँ तक मनी मेकिंग की सवाल है तो उसके साथ ही साथ उनका ध्यान पूरी तरह से हंड्रेड परसेंट आप पर भी है फ्रेंड्स, कि वो जितने भी जो उनके रास्ते में ऑब्स्टिकल आ रहे हैं आपसे दूर होने के लिए, वो सबको दूर करना चाहते हैं, वो सब कुछ को हटा करके वो आपकी तरफ बढ़ना चाहते हैं, आपके पास जो है आना चाहते हैं, आपके साथ हारमोनियस रिलेशनशिप में रहना चाहते हैं, आपसे मैरिज करना चाहते हैं, आपको एक बेस्ट कमिटमेंट देना चाहते हैं, एक ऐसा प्रपोजल देना चाहते हैं जिसे आप ना नहीं ना नहीं कर सके। तो डीएम हमारी जो है अभी इस एनर्जी में है। अब डीएफ जो है हमारी जो है वो किस एनर्जी में है, तो डीएफ जो है फ्रेंड्स वो बहुत ही बैलेंस स्टेट में है, बहुत ही ज़्यादा बैलेंस, जो कि जिनके अवेकनिंग जो है 2017 से ही चल रही है, 18 से चल रही है, या फिर 19 में भी स्टार्ट हुई है, ठीक है, या फिर 20 में भी बहुतों की जो है अवेकनिंग जो स्टार्ट 20 में हुई है और बहुत जल्दी वो रिकवर कर चुकी, चाहे वो किसी से किसी खास गुरु के सानिध्य में रह के या फिर कुछ वीडियो देख के, या फिर उनको बहुत जल्दी समझ में आ गया। कुछ डीएफ ने इतना अच्छा इनर वर्क करा कि उन्हें किसी से कुछ रीडिंग वगैरह लेने की भी ज़रूरत नहीं पड़ी, किसी से क्लास लेने की ज़रूरत नहीं पड़ी, किसी से कुछ जानने की ज़रूरत नहीं पड़ी, बल्कि वो खुद ही ये सारी चीज़ें समझ गई कि ये आखिर माजरा क्या है, ये कौन सी जर्नी है और इसे कैसे अचीव करना है और कौन से सोल पर्पस पे उनको अलाइन होना है, क्या करना है उन्हें अपने लाइफ में, क्या नहीं करना है, वो उन्हें पूरी अच्छी तरह से समझ में आ गया और पूरी तरह से अपने आप को बैलेंस स्टेट में लाने की वजह से वो अपने सोल पर्पस में इतनी आगे बढ़ चुकी हैं, इतनी आगे बढ़ चुकी हैं कि आप लोगों ने भी देखा होगा कि अगर आपके साथ कोई जो है कोई अप्रिसिएट कर रहा है आपके वर्क को काम को, आपकी खूबसूरती को, आपके किए गए चीज़ों को। तो वर्क प्लेस पे हो या फिर फैमिली में हो या फ्रेंड्स हो तो <clears throat> आपको बहुत ज़्यादा अप्रिशिएशन मिल रहा है फ्रेंड्स, आपकी तरफ़ बहुत लोग अट्रैक्ट हो रहे हैं। तो डीएफ की एनर्जी यही है कि डीएफ की तरफ़ बहुत लोग अट्रैक्ट होंगे, उनकी खूबसूरती से हो, उनके वर्क से हो या फिर उनके लुक से हो या फिर उनके जो काम करने का स्टाइल हो, तो उनमें इतनी ना खूबियाँ हैं, इतनी वो क्रिएटिव हैं कि वो अपने पर्पस पर जो है पूरी तरह से अलाइंड है और जिसकी वजह से आपकी तरफ़ इतने लोग अट्रैक्ट हो रहे हैं, इतने बैलेंस स्टेट में होने की वजह से काफ़ी लोग अट्रैक्ट हो रहे हैं आपकी वजह से और काफ़ी आपको अप्रिशिएशन मिल रही होगी। तो डीएफ की अभी यही एनर्जी है फ्रेंड्स, वो पूरी तरह से जो है आध्यात्मिक उन्नति कर चुकी हैं और कर भी रही हैं और जिनकी नहीं हुई है उनकी भी वो भी प्रोसेस में लगे हुए हैं। जिस तरह से और कितने अच्छे कार्ड आए फ्रेंड्स, डीएम की तरफ़ भी स्पिरिचुअल ग्रोथ और डीएफ की तरफ़ भी शिव शक्ति का कार्ड जो कि ट्विन फ्लेम जर्नी का भी एक कार्ड है। <clears throat> जो है ये जो रीडिंग मैं आपको कर रही हूँ, ये जो डीएम और डीएफ की एनर्जी में निकाल रही हूँ, मैं खुद के बनाए हुए बेस्ट ऑरिकल कार्ड्स के ज़रिए बना मतलब आप लोगों की रीडिंग कर रही हूँ, ये रीडिंग या एनर्जी की चैनलिंग कर रही हूँ या निकाल रही हूँ। तो इसमें जो है इतना अच्छे कार्ड्स आए हैं कि डीएम की तरफ भी स्पिरिचुअल ग्रोथ हो रही है उनकी और डीएफ की भी स्पिरिचुअल ग्रोथ हो रही है। तो ये काफ़ी ज़्यादा जो है वो इंपॉर्टेंट है इस जर्नी में कि जब तक दोनों बैलेंस स्टेट में नहीं होंगे, उनकी हारमोनियस रिलेशनशिप आगे बढ़ने वाली नहीं होगी, उनकी रियूनियन पॉसिबल नहीं होगी। और यहाँ पे है फ्रेंड्स कि जैसा कि मैंने आपको बताया था लास्ट में दिसंबर मंथ के वीडियो में, जुपिटर सैटर्न के वीडियो में, कि उसमें कि हारमोनियस रिलेशनशिप बहुतों का यूनियन होगा और बहुतों का यूनियन हो रहा है, रिकन्सिलिएशन हो रहा है, उनको साइन मिल रहे हैं और जिनके नहीं भी हो रहे हैं तो अब डीएफ जो है उन्होंने जिनका अभी तक नहीं हुआ तो डीएफ इतनी बैलेंस हो गई है कि उनका जो यूनियन है वो अपने ईश्वर के साथ हो रहा है और डिवाइन के साथ हो रहा है। और डिवाइन के साथ ही साथ जैसे ही उनका यूनियन डिवाइन के साथ होता है तो उनका यूनियन जो है डिवाइन उनको खुद भी उनके पार्टनर का, उनके ट्विन से दूर नहीं रख सकता और उनकी यूनियन भी पॉसिबल होती है। एक तरफ बैलेंस स्टेट में आने के बाद जो डीएफ हैं उनको जो है पूरी तरह से जो है कन्फ्यूजन धीरे धीरे अब क्लियर हो गई है कि कार्मिक को लेकर के जो भी उनके दिमाग में चल रहा था, कार्मिक को लेकर के उन्होंने उसको let go करा है, उस थॉट को let go करा है जो कि अभी तक उनको पीछे खींच रही थी, पुल बैक कर रही थी उनको बार बार अपने सोल पर्पस पे जाने से पीछे बैलेंस स्टेट में रहने से वो पुल बैक कर रही थी। इस तरह की थॉट से वो बाहर निकल के आई हैं, लेट गो करा है और लेट गो करने के बाद जो है उन्होंने अपने पर्पस पर ध्यान देना शुरू करा है। उन्होंने रियलिटी को समझा है कि इनको मतलब रोने धोने से कोई काम चलने वाला नहीं है। जो टाइम मिला है उनको आध्यात्मिक उन्नति करने के लिए तो उस टाइम को उनको खुद की उन्नति के लिए उसको यूज़ करना होगा। और जब, और इसको यूज़ करने के बाद ही बैलेंस और स्टेट में आने के बाद ही हारमोनियस रिलेशनशिप बनेगी। तो उनको ये समझ में आ गया है और ये पूरी तरह से रियलिटी उनको दिख रही है फ्रेंड्स। तो ये थी डीएफ की जो एनर्जी है पूरी तरह से बैलेंस स्टेट में है। आपने देखा होगा फ्रेंड्स कि अगर आपके भी पार्टनर आपको सिर्फ हाय हेलो करके गायब हो जा रहे हैं और फिर से कुछ दिन के बाद, फिर दो तीन दिन के बाद जो है आ रहे हैं हाय हेलो करके, या फिर आपको ड्रीम्स आने शुरू हो गए होंगे रीयूनियन के कि वो आपसे मिलने आए हैं या फिर आपसे बातें कर रहे हैं पर आप उनसे मिलना नहीं चाह रहे, लेकिन फाइव डी में जो है वो काफ़ी ज़्यादा जो है आप यूनियन में हो ड्रीम्स में। तो इस तरह के जो फ्रेंड्स अगर आपको ड्रीम्स आ रहे हैं तो आपकी रीयूनियन बहुत ही जल्द, यानी कि एक से डेढ़ महीने के अंदर भी बहुत ही जल्दी हो जाएगी, क्योंकि ऐसे रीयूनियन के जो अगर ड्रीम्स आने शुरू हो जाते हैं तो उसका, उनका रिज़ल्ट जो है एक से डेढ़ महीने में आपको देखने को मिल जाता है। ये मेरा खुद का एक्सपीरियंस है। तो अब डीएफ के लिए जो गाइडेंस है, जो हमारे व्यूवर्स हैं जो इस वीडियो को देख रहे हैं, उनके लिए ये है फ्रेंड्स गाइडेंस, एंजेलिक गाइडेंस, कि आपको अपने थ्रॉट चक्र पे काम करना होगा, थोड़ा और काम करना होगा अपने थ्रॉट चक्र पे। उनको कुछ काफ़ी ज़्यादा जो है अपने थ्रॉट चक्र पे वर्क करना है। आपको कम्युनिकेशन से रिलेटेड जो है आपको कोई जॉब मिल सकती है, उस उस पर आपको वर्क करना है, या फिर सिंगिंग की जो जो है हो सकता है आपको सिंगिंग करना पसंद हो तो आप सिंगिंग से रिलेटेड कुछ काम कर सकते हैं, या पोएम लिख सकते हैं, शायरी लिख सकते हैं, अपने ब्लॉग बना सकते हैं। थ्रॉट चक्रा थ्रॉट चक्रा पे आपको वर्क करना है, सेल्फ लव करना है, खुद से ज़्यादा प्यार करना है, खुद को प्रायोरिटी देना है। और अगर आप खुद को जब प्रायोरिटी देते हैं ना फ्रेंड्स, तो लोग अपने आप आपकी ओर खींचे चले आते हैं, चाहे वो ट्विन हो, आपका पार्टनर हो या सोलमेट हो या फिर कोई अन्य लोग हो, सभी लोग आपसे अट्रैक्ट हो जाते हैं जब आप खुद से प्यार करते हैं। क्योंकि जब हम खुद से प्यार नहीं करते और हम खुद से ज़्यादा दूसरों से प्यार करते हैं, तभी हमें जो है प्यार का, प्यार की कमी महसूस होती है। तो आपके लिए गाइडेंस यही है फ्रेंड्स कि आप खुद से प्यार करें, क्योंकि इंसान जब खुद से प्यार करता है तो इससे बड़ी खुशी दुनिया में उसे कुछ भी नहीं मिल सकती, क्योंकि वो खुद में ही खुशी ढूंढ लेता है। आपकी, आपके अंदर जो भी फियर है कि हारमोनियस रिलेशनशिप होगा या नहीं होगा, उन सारे फियर को let go करें फ्रेंड्स। आगे बढ़ने में आपको अगर कुछ भी कंफ्यूजन हो रहा है तो उन सारे कंफ्यूजन को let go करना है आपको, उसको हटाना है, आपको कोई भी डरना नहीं है, एकदम निडर होकर के आगे बढ़ना है और प्यार के साथ एक एक नई शुरुआत की करनी है और हर चीज़ में जो आपको सही लगता है उस एरिया में आपको आगे बढ़ना है। तो ये angelic guidance थी फ्रेंड। चलिए अब मैं आपको ना चैनल मैसेज बता देती हूँ। अगर आपको ये फ्रेंड्स अच्छा लगे वीडियो तो आप मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें वीडियो को। चैनल मैसेज फ्रेंड्स ये है कि ये कलेक्टिव चैनल मैसेज हो सकता है और कुछ लोगों के लिए भी हो सकता है, हो सकता है आपसे रेजोनेट करे ना करे, लेकिन जब रेजोनेट करे तो आप रख लीजिए, नहीं करता है तो वीडियो को स्किप कर दीजिए। तो फ्रेंड्स चैनल मैसेज ये है कि बहुत दिनों से मुझे आ, मतलब कि चार पाँच दिनों से ये चैनलिंग हो रही है। एक हमिंग वर्ड का जोड़ा मुझे बार बार जो है वो मेरे पास आता है और मुझे दिखाई देता है। तो उससे मुझे चैनलिंग ये हुई है फ्रेंड्स कि आ, मैं पहले सिचुएशन बता देती हूँ कि हुआ क्या है एक्चुअली। एक पौधा था जिस पे वो हमिंग बर्ड हमेशा रहती थी, दो सालों से रह रही थी मेरे घर के पास। तो मैं जब यहाँ नहीं थी, आउट ऑफ स्टेशन में थी, तो किसी ने वो पौधे को काट दी, उसकी डालियाँ काट दी। वो सूखी हुई डालियाँ जो फेंकी हुई थी उसके अंदर वो मतलब इतनी दुखी दोनों कि वो अब तक उसमें फंसी हुई है। तो चैनलिंग ये है फ्रेंड्स कि कहीं आप भी तो ऐसा नहीं है कि आप मोह में फंसे हुए हैं जो चीज़ें, क्योंकि अब वो डाली, जैसे मुझे चैनलिंग हुई कि अब वो डाली तो वो वापस हरी भरी हो नहीं सकती है, पेड़ में जुड़ नहीं सकती है, उसका वो फिर से वो घोंसला वो पौधा मिल नहीं सकता, लेकिन उसका जो मोह है उस पेड़ के प्रति, उस डाली के प्रति, वो उसका छूट नहीं रहा है। तो इस तरह से कहीं आपको भी तो नहीं हो रहा है कि आप इस किसी ऐसे रिश्ते में बंधे हुए हैं और आपको वो रिश्ता जो है अब आ, कुछ भी देने वाला नहीं है, बल्कि और जो है वो आप इस ये उम्मीद लगा के बैठे हैं कि अब ऐसा होगा होगा होगा, अब मेरा डीएम आएगा, मेरा ट्विन आएगा, या फिर एक आप ऐसे रिलेशनशिप में हैं जिसे आप ट्विन फ्लेम की जर्नी समझ चुके हैं, अपना ट्विन समझ चुके हैं, और वो ट्विन ना हो करके आपका कार्मिक पार्टनर हो जो सिर्फ आपको लेसन देने आया हो और आपके उसके इंतज़ार में सिर्फ आप रोए रो रहे हैं या पछता रहे हैं या आप उसका इंतज़ार कर रहे हैं और अपने बारे में ना सोच करके सिर्फ उसके लिए दुख व्यक्त कर रहे हैं, समय को बर्बाद कर रहे हैं। तो प्लीज़ इस मोह से बाहर निकलिए और अपने बारे में सोचिए और अपने अपना जो है अपने ऊपर ध्यान दीजिए। तो ये था मेरा कलेक्टिव मैसेज फ्रेंड। कुछ के लिए जो है फ्रेंड्स ये है मैसेज कि जिनकी हारमोनियस रिलेशनशिप हो चुकी है या अब बैलेंस स्टेट में है, या फिर जो लोग जो है फाइव डी में जैसे थ्री डी में तो बड़ी खिटपिट खिटपिट हो रही है, थोड़ा सा रूठना मनाना चल रहा है ये सारा। और उनका थ्री डी में जो है कि एक हाई हेलो का रिप्लाई भी देना जो है वो गुस्से से दिया जा रहा है, उनको इग्नोर किया जा रहा है। लेकिन फाइव डी में जो यूनियन में है तो उनके लिए एक channel song है फ्रेंड्स, जो आप सुन लीजिएगा, मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी। ये सॉन्ग मुझे सात जनवरी से ही मतलब कि चैनलिंग हो रही है और जिसे मैं वर्क में बिजी होने के कारण आप लोगों को बता नहीं पा रही हूँ। कल रात फिर से चैनलिंग हुई और मैं इसे बहुत बार सुनी। ऐसा लग रहा है कि जिसमें जो है वो उनके लिए है कि फाइव डी में वो तो एक हो गए हैं, एक ऐसा यूनियन जो कि सच में डिवाइन यूनियन कहलाता है। इस तरह का यूनियन यानी फाइव डी में वो पूरी तरह से एक है, लेकिन थ्री डी में जो है मुँह फुलाए बैठे हैं। <laughs> मुझे भी बहुत बहुत काफ़ी अच्छा लग रहा था सुन करके सॉन्ग, मैं तो खो गई थी। <laughs> तो आप लोग भी सुने, आपको भी अच्छा लगेगा। और चैनलिंग पे उतने ज़्यादा ना जाएं, अपना काम करते रहें। और हारमोनियस रिलेशनशिप के होने के एक थॉट क्रिएट करने से ही आप कोई भी चीज़ें अट्रैक्ट कर लेंगे जब आप बैलेंस स्टेट में होते हैं तो। तो फ्रेंड्स, I hope कि आप जल्दी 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 बैलेंस स्टेट में आ जाएं, इनर वर्क करें और जल्दी जल्दी उस इनर वर्क के सहारे जो आपने जो करा है या फिर जो आपकी आध्यात्मिक उन्नति हुई है उसके जल्दी आप जो चाहते हैं वो अचीव हो जाए। तो लव you lot. आप ऐसे ही मेरे चैनल पे बने रहें, देखते रहें। Thank you. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।